नमस्कार दोस्तों, welcome back to our gardening channel Pramod Udyan. तो फ्रेंड्स, आज हम एक परमानेंट प्लांट के बारे में बात करेंगे जो जिसका नाम है, ये है Mini chandini. देखिए, ये अभी फ्लावरिंग पे आया है। ये समर सीजन और मानसून सीजन में हेवी ब्लूमिंग करता है। देखिए, ये एक परमानेंट प्लांट होता है, इजीली प्रोपागेट हो जाता है छोटे से छोटे कटिंग से। इस तरह से देखिए, अगर आप इतना सा भी कटिंग, ये तो बहुत ही बड़ा लग रहा है। इस तरह से बहुत ही छोटे से छोटे कटिंग लेके अगर आप इसको प्रोपागेट करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से चल जाता है और ये आपके गार्डन में एकदम से परमानेंट प्लांट की तरफ रहता है। इसमें भर भर के फ्लावरिंग आता है, बहुत ही कम केयर में चलने वाला, क्योंकि ये ज़मीन में लगाया गया है, इसलिए इसमें कुछ भी फर्टिलाइज़र ना देने से भी ये बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करता है। देखिए, अभी ये तो फ्लावरिंग स्टार्ट ही हुआ है और देखिए नए नए कलियाँ की बंचेस आ रही है और इसके बाद सोच पा रहे होंगे जब ये फूल फ्लावरिंग पे आ जाएगा तो ये प्लांट कितना लुक देगा। सिर्फ वाइट कलर का एक सीट की तरह दिखेगा। जिस तरह से देखिए इसको मैंने कट कर दिया था साल में, आपको इसको एक बार कट करना चाहिए क्योंकि हार्ड प्रूनिंग करने के बाद इसमें बहुत सी नई ब्रांचेस निकलती है, उसके साथ साथ बहुत ही हैवी ब्लूमिंग ये करता है। उस तरह से देखिए इस साइड में भी और कुछ Mini chandini का प्लांट मैंने लगाया था और ये भी सभी एकदम से एक ही शेप में जा रहे हैं। मैं इन सबको एक ही लाइन पे ग्रो करना चाह रहा हूँ, इसलिए इसको फिर से एक बार कट कर दूंगा, जिसके बाद ये सभी एक ही रो में ग्रो हो जाएंगे। उसके साथ आप सबको एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा देंगे। लास्ट सीजन इस प्लांट के प्रूनिंग करने के बाद जितने भी छोटे छोटे कटिंग निकले थे उसमें तो कुछ कटिंग को लेके यहाँ पे मैंने ग्रो किया था। बाहर के साइड पे देखिए इस सब में अभी फ्लावरिंग तो शुरू हो रहा है और इन सब में भी देखिए बहुत ही छोटे से कटिंग से भी इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाता है। देखिए इसमें भी बडिंग आना शुरू हो गया है। इस तरह से मैं एक बाहर की तरफ भी एक रो बनाया हूँ, फ्लावर बेड बनाया हूँ। तो ये समर सीजन, मानसून सीजन दोनों सीजन में बहुत ही हेवी ब्लूमिंग करता है। देखिए बाहर की तरफ से गार्डन में कितना सुंदर लुक दे रहा है ये। ये मेरा पिछले दो या ढाई साल का प्लांट हो गया है, इसलिए देखिए इसका टहनी कितना मोटा हो गया है। और ये प्लांट जब ऊपर ग्रो करता है तो नीचे का पार्ट इसका ऐसे ही पत्ते झड़ते रहते हैं और नीचे का टहनी मारते रहते हैं। उन सबको भी आपको टाइम टाइम पे हटाना चाहिए। देखिए इस तरह से डेड हेडिंग करना चाहिए, डेड ब्रांचेस को कट करके हटाना चाहिए प्लांट से, नहीं तो प्लांट में फंगस अटैक हो सकता है। जितने भी इसमें फ्लावर होता है उन सबको भी हटाना चाहिए, क्योंकि रात में ओस गिरने के कारण उनमें फंगस का अटैक बहुत ही जल्दी हो सकता है। एक डिजीज इसमें होता है जिसमें कीड़ा आके उस देखिए इस तरह से सभी पत्तों को खाने लगता है और ये जब अटैक करता है तो सारे प्लांट ख़राब होने लगता है।
इसलिए जब से इसमें आपको कुछ भी डिजीज़ नज़र आए तो इसमें नीम ऑयल का स्प्रे आप बार बार करते रहेंगे और नहीं तो सोप सॉल्यूशन का स्प्रे करते रहेंगे तो ये आपके गार्डन में एकदम सालों साल ऐसे ही बनता रहेगा और फ्लावरिंग पे तो लाजवाब है। देखिए इस तरह से ये कीड़ा होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope कि ये शेयरिंग आप सबको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो कमेंट में बताने के ज़रूर कभी भी भूलना मत, और नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। इस तरह से बहुत सी इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं अपने चैनल में अपलोड करता हूँ गार्डनिंग रिलेटेड। सो नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना बेल आइकन के साथ, और लाइक एंड शेयर ज़रूर करना वीडियो को। सो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching Pramod Udyan.